किसान भाइयों नमस्कार। अगर आप ganne ki kheti करते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि ganne ki lambai Kaise badhaई जा सकती है। वो formula बताएंगे जिससे आप लोग रातों रात अपने ganne ki lambai बढ़ा सकते हैं। तो भाइयों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिब्रेलिक एसिड पे और कि ganne की फसल में कैसे आप लोग जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग कर सकते हैं और जिब्रेलिक एसिड के क्या फ़ायदे रहते हैं और कैसे इसको प्रयोग करना है, इसकी संपूर्ण जानकारी भाइयों आज की इस वीडियो में आप लोगों को मिलने वाली है। तो भाइयों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो भाइयों जो जिब्रेलिक एसिड है ये आप लोगों को मार्केट में दो फॉर्म में मिल जाता है, एक तो आता है लिक्विड फॉर्म में और दूसरा आता है पाउडर फॉर्म में। तो भाइयों अगर आप लिक्विड फॉर्म वाला लेते हैं तो इसकी जो मात्रा रहेगी ढाई सौ से तीन सौ एम एल प्रति एकड़ की मात्रा रहती है और जो पाउडर वाला जो जिब्रेलिक एसिड रहता है उसकी मात्रा रहती है पाँच ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। तो भाइयों सबसे पहले बात कर लेते हैं लिक्विड फॉर्म वाले जिब्रेलिक एसिड की। भाइयों जो लिक्विड फॉर्म में है उसको आप लोग ढाई सौ से तीन एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से पानी में मिला के लगभग दो सौ लीटर पानी प्रति एकड़ के हिसाब से आप लोग स्प्रे कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसके अलावा अगर आप पाउडर वाला जिब्रेलिक एसिड भाइयों प्रयोग करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों को पाउडर वाला जो जिब्रेलिक एसिड है वो पानी में भाइयों घुलनशील नहीं होता है, अल्कोहल में घुलनशील होता है। इसके लिए जिब्रेलिक एसिड के साथ में ड्राई एल्कोहल आप लोगों को साथ में मिलता है, तो उस ड्राई अल्कोहल के साथ में आप लोग जिब्रेलिक एसिड और पानी मिला सकते हैं। उसके बाद में इसको बिल्कुल एक बहुत ही अच्छे तरीके से भाइयों घुल जाएगा। उसके बाद में आप लोग दो सौ लीटर पानी प्रति एकड़ के हिसाब से जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग अपने ganne की फसल में कर सकते हैं। तो भाइयों इसके अलावा अब बात कर लेते हैं कि जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग करने से क्या फ़ायदा आप लोगों को गन्ने के खेत में देखने को मिलेगा। जब आप लोग गन्ने के खेत में जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग करते हैं तो भाइयों जो ये जिब्रेलिक एसिड है गन्ने की जो पोर की लंबाई होती है उसको बढ़ा देती है। जब पोर की लंबाई बढ़ेगी तो आपके गन्ने की जो लंबाई है वह भी बढ़ेगी। और इसके अलावा भाइयों इसका जो काम है वो गन्ने की जो पत्तियां हैं उनको लंबा कर देता है और पत्तियों को चौड़ा कर देता है। तो भाइयों यहाँ पे एक सवाल ये भी आप लोगों के मन में आता होगा कि जब ganne ki lambai बढ़ेगी और पत्तियों की लंबाई वगैरह बढ़ेगी तो एक थोड़ी सी कमी भी आप लोगों को अपने खेत में देखने को नज़र आएगी कि आपका ganna जो है थोड़ा सा पीला पड़ जाएगा। तो उसका भी उपाय आप लोगों को करना पड़ेगा कि जब आप लोग जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग करते हैं तो उसी के साथ में भाइयों आप लोगों को एन पी के उन्नीस उन्नीस एक किलो का पैकेट प्रति एक एकड़ के हिसाब से भाइयों आप लोगों को स्प्रे कर देना है जिब्रेलिक एसिड के साथ में ही मिला के। तो अगर आप लिक्विड फॉर्म वाला जिब्रेलिक एसिड प्रयोग करते हैं तो ढाई सौ से तीन सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से दो सौ लीटर पानी के साथ में स्प्रे करें। और अगर आप पाउडर वाला जिब्रेलिक एसिड भाइयों प्रयोग करना चाहते हैं तो पाँच ग्राम भाइयों मात्रा रहेगी एक एकड़ के लिए। और इसके साथ में जो ड्राई वाली एल्कोहल होती है उसके साथ में आप लोगों को मिलेगी, उसको पानी के साथ में घोल के आप लोग 200 लीटर पानी के साथ में एक एकड़ में स्प्रे कर सकते हैं। साथ में एन पी के अगर ले लेते हैं तो बहुत ही बेहतरीन आप लोगों को रिजल्ट देखने को मिलेगा। और इसके बाद में भाइयों बात आती है कि गन्ने की फ़सल जो है कितने दिनों की होनी चाहिए उस समय हम इसका छिड़काव करें। तो भाइयों अगर आपका पौधा गन्ना है तो तीन महीने के बाद भाइयों आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप पेड़ी गन्ने में इसका प्रयोग करना चाहते हैं तो गन्ना कटाई के दो महीनों के बाद में भाइयों आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो भाइयों आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को जानकारी दी जिब्रेलिक एसिड की, कि आप लोग गन्ने में जिब्रेलिक एसिड का कैसे प्रयोग कर सकते हैं, इसका क्या फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो कुछ हेल्पफुल लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। तो भाइयों आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को किसान भाइयों तक शेयर कीजिएगा, जिससे किसान भाई भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।